हे गाइस, जय हिंद। सो आज की क्लास आपकी पॉलिटी, सिविक्स या इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड एक स्पेशल क्लास होने वाली है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारे फैकल्टी मेंबर्स हैं, आप देख सकते हैं। ये हमारा टाइम टेबल है जो कि प्रैक्टिस क्लासेस जो यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपके सामने अवेलेबल हैं। सभी सब्जेक्ट्स की सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल है। वो सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट में जितनी भी क्लासेस लगी हैं वो आप करिए, सारी की सारी एक साइड से अटेंड करनी है। ये नहीं सोचना है कि उसमें इलाहाबाद यूनिवर्सिटी लिखा है या क्या लिखा है, उससे नहीं मतलब है। अगर आपके एग्ज़ाम में, अगर आपके Entrance Exam के सिलेबस में GK मेंशनड है तो आप GK की लगी हर एक प्लेलिस्ट में जो वहाँ पे जितनी भी क्लास है उस प्लेलिस्ट में GK की वो सब क्लासेस आपको करनी है। ऐसे ही आपको हर एक सब्जेक्ट के साथ फॉलो अप करना है। डेफिनेटली आपको रिजल्ट देखने को ज़रूर मिलेगा। Entrance Exam देने में मज़ा आएगी, डर नहीं लगेगा। पेड बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये हमारे पास Courses अवेलेबल हैं। और Ebook आप ज़रूर से लीजिए अगर आपके Entrance Exam में Reasoning और मेंटल एबिलिटी और, अ, मेंटल Aptitude या कॉमर्शियल मैथ्स या Computer जैसे सब्जेक्ट्स आ रहे हैं तो यहाँ पे हमने एक ही बुक में ये चीज़ें आपको कवर की है। और इस बुक में सिर्फ आपको लिखा हुआ नहीं बल्कि दो मास्टर वीडियोस भी मिलेंगे जिसमें हमने सॉल्यूशन करके बताया है हर एक क्वेश्चन का। और अगर आप ला-, लाइव बैच या ये जो बैच है वो ज्वाइन करना चाहते हो तो Whatsapp नंबर आपको दे रखा है, इस पे आप हमसे कुछ भी डिटेल वगैरह पूछ सकते हो और यहाँ पे चीज़ों को ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डायरेक्ट लिंक भी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे फैमिली में नहीं तो फैमिली को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिए, जिससे आने वाले दिनों में आपको सभी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। सबसे पहले आप देख रहे हो यहाँ पे हम पंचशील जो प्रिंसिपल्स हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो जो पंचशील प्रिंसिपल्स हैं ये पांच ऐसे सिद्धांत थे जो कि यहाँ पे इंडिया और चाइना के बीच में हुआ था, ठीक है। जस्ट फॉर द पीस, जो पीस है, शांति का जो वातावरण था उसको स्थापित करने के लिए यहाँ पे 1954 में इंडिया और चाइना के बीच में ये पंचशील प्रिंसिपल साइन हुए थे। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि पंचशील प्रिंसिपल किन दो कंट्रीज के बीच में साइन हुए थे, या फिर इंडिया और किस कंट्री के बीच में साइन हुए थे, या फिर किस ईयर में साइन हुए थे। तो यहाँ पे एक लाइन में आपको टू द पॉइंट आंसर देखने को मिल रहा है कि सर इंडिया और चाइना के बीच में हुए थे पंचशील प्रिंसिपल साइन और 1954 में। प्राइम मिनिस्टर कौन इन्वॉल्व था यहाँ पे, तो आपको याद रखना है इंडिया की साइड से जवाहरलाल नेहरू थे और यहाँ पे झाऊ एनलाई ये जो है प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व थे पंचशील प्रिंसिपल्स को साइन करने में। अगर हम इन पंचशील प्रिंसिपल्स की बात करें तो यहाँ पे आपके सामने पांचों प्रिंसिपल्स कुछ इस तरीके से मैंने लिख दिए हैं, आप इनको पढ़िए, याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे कभी-कभी ऑप्शंस में दे देता है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन वो है जो कि पंचशील प्रिंसिपल में इन्वॉल्व नहीं है। तो mutual respect for each others territorial integrity and sovereignty, mutual non aggression, लड़ाई की भावना नहीं होगी, एक दूसरे के प्रति जो अखंडता है उसको हम रेस्पेक्ट करेंगे। Mutual non interference in each others internal affairs, जो भी कंट्री की अपनी इंटरनल अफेयर हैं, जो भी चीज़ें हैं, डिस्प्यूट्स हैं, वो कंट्री अपनी खुद ही सॉल्व करेगी, हम उसमें इन्वॉल्व नहीं होंगे।
इक्वालिटी एंड म्यूचुअल बेनिफिट होगा और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, दोनों शांति से रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। Which two languages were spoken in Bombay state before it was divided in 1960? तो जो बॉम्बे है 1960 में डिवाइड होने से पहले उसमें कौन सी दो लैंग्वेजेस मेनली बोली जाती थी, ये आपसे पूछ रहे हैं। तो answer is Gujarati and Marathi. Name any four princi-, uh, princely states that resisted their merger with the Indian Union. आप सभी को पता है कि इंडिया को धीरे-धीरे फॉर्म किया गया। जब सेपरेशन हो रहा था तब कुछ ऐसे स्टेट्स थे जिन्होंने बोला कि हम नहीं, अब हम इंडिया में शामिल नहीं होंगे, हम अलग से रहेंगे अपने, अपने रियासती स्टेट को बनाते हुए। तो वो स्टेट कौन-कौन से थे वो आपके सामने है कि जूनागढ़ था, हैदराबाद था, कश्मीर था और मणिपुर था। ये चार ऐसे स्टेट थे जो मर्ज नहीं हुए थे, इनको बाद में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने धीरे-धीरे करके मर्ज किया था। ठीक है। नेक्स्ट, टू नेशन थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी? तो टू नेशन थ्योरी ये मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा दी गई थी, जिसमें हमने सेपरेट स्टेट की मांग की गई थी मुस्लिम्स के लिए स्पेशली। बहुत बड़े सपोर्टर थे मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम्स के, तो याद रखना है टू नेशन थ्योरी दी गई थी मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा और जिसमें सेपरेट स्टेट फॉर मुस्लिम्स की बात कही गई थी। नेक्स्ट हम देखें तो how many princely states consisted at the time of independence of India. तो जब इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया जब हुआ, इंडिया को आज़ादी मिली और आज़ाद हुआ, तब वहाँ पे कितने प्रिंसली स्टेट्स थे? 565 प्रिंसली स्टेट्स थे। Next, state states reorganisation commission report was based on the distribution of boundaries of state on language basis to reflect linguistic aspects. ठीक है, तो लैंग्वेज बेसिस था, ये आपको याद रखना है। State reorganisation commission. Proposal for linguistic principles of reorganisation was accepted in, तो नागपुर का जो कांग्रेस सेशन था 1920 का, उसमें यहाँ पे लिंग्विस्टिक प्रिंसिपल्स ऑफ रीऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक्सेप्ट किए गए थे। ठीक है, भाषाई तौर पर यहाँ पे हम अगला देखें तो डब्ल्यू एस एफ का full form world social forum होता है, याद रखना है। Bombay got divided on bilingual basis consisting of Gujarati and Marathi speaking people. हमने अभी देखा ये दो लैंग्वेजेस यूज हुई थी बॉम्बे में जब 1960 का, अ, उसमें अलग किया गया था, उससे पहले तो गुजराती और मराठी वो लैंग्वेजेस थी। स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन जो है वो कब सेटअप किया गया? तो 1953 में सेटअप किया गया। और स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने 14 स्टेट्स बनाए और 6 यूनियन टेरिटरीज बनाई। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम बात करें तो 28 हमारे पास स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं।
ठीक है, हाई कोर्ट्स कितने हैं टोटल? 25 हाई कोर्ट हैं हमारे पास। आप कहोगे सर 28 स्टेट्स हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, टोटल करें तो 36 के अप्रॉक्स बन रहा है, तो 25 हाई कोर्ट्स और 36 ये चीज़ें दोनों, तो बाकी के कहाँ कहाँ पे अपना जुरिस्डिक्शन करेंगे? तो भाई मैं कहूँगा कि हमने इसके बारे में भी क्लास ले रखी है हाई कोर्ट की, जिसमें मैंने बताया था आपको क्या होता है कि एक हाई कोर्ट कई सारे स्टेट या कई सारे यूनियन टेरिटरीज का भी चीज़ें देख सकता है। तो यही है, कुछ ऐसे हाई कोर्ट्स हैं जो कि गोवा का भी देखते हैं और अदर कंट्रीज़ का भी, वेस्ट बंगाल और अंडमान निकोबार का भी देखते हैं। इसलिए यहाँ पे टोटल हाई कोर्ट्स 25 हैं और स्टेट्स 28 और यूनियन टेरिटरीज यूटीज 8 हैं। इसमें यहाँ पे याद रखना है, जब स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन बना तो 1953 में बना और 14 स्टेट्स थे और 6 यूनियन टेरिटरीज थी। फिर मैंने बताया आपको कि कुछ ऐसे चार पाँच, चार से पाँच ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे दो यहाँ पे बाद में शामिल किए गए। इसमें जूनागढ़, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद और मणिपुर शामिल था। ठीक है, आगे हम देखें तो which of the following has most profound influence in framing the Indian constitution. तो इसमें से कौन सा वो एक्ट है, कौन सा वो एक्ट है जो कि जिसका ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पे, या बहुत सारी चीज़ें उस एक्ट से ली गई हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो वो है आपका option number B, that is government of India act 1935 का जो था, उसमें बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस थे, ठीक है, सजेशंस थे जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिए गए। तो government of India act 1935, act that introduced communal electorate in India. तो कम्युनल इलेक्टोरेट इंडिया में किस एक्ट ने इंट्रोड्यूस किया, तो वो था आपका Indian council act of 1909। By virtue of which act dyarchy was introduced, तो डायरकी किस एक्ट से लाई गई, तो वो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से लाई गई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो था 1935 का, वो किस पर बेस्ड था, तो principle of federation and parliamentary system, principle of federation and parliamentary system पर बेस्ड था government of India act 1935। Monopoly of East India Company was abolished, तो चार्टर एक्ट जो 1813 का था, वहाँ पे जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी मोनोपोली एबॉलिश कर दी गई थी, सिर्फ टी और ट्रेड को छोड़कर जो कि चाइना के साथ हो रहा था, बाकी की जो चीज़ें थी वो सब बंद कर दी गई थी, एबॉलिश ख़त्म कर दी गई थी चार्टर एक्ट 1913, 1813 में। नेक्स्ट देखें तो government of India act 1919 also known as, इसको हम क्या बोलते हैं, तो मिंटो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म हम बोलते हैं। मिंटो मार्ले रिफॉर्म ये हम 1909 वाले को बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे 1919 ऑल्सो नोन एज, तो यहाँ पे आपका आंसर बनेगा डी, मॉन्टेग चेम्सफोर्ड। ठीक है, देखो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है, आंसर पहले ही रख दिया, वाह। तो Minto Morley reforms also known as, तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 का जो था इसको हम मिंटे मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स भी बोलते हैं। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 इसको हम और किस नाम से जानते हैं? तो मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स के नाम से जानते हैं। एक ही तरीके के क्वेश्चन है बट कैसे कैसे पूछ सकता है एग्जामिनर वो भी मैंने आपके सामने रखा है। सो गाइज ये एफर्ट्स अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करें, क्योंकि उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और अगर कोर्स लेना चाहते हैं आप तो यहाँ पे Whatsapp की डिटेल आपको दिख रही है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको सभी चीज़ें दी हुई है। ये क्वेश्चन में again government of India act 1919, तो हम इसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स बोलते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, तो इसको हम यहाँ पे साइमन कमीशन जो है आपको याद रखना है, रिलेटेड है, ठीक है। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मेरे को गड़बड़ी लग रही है तो इसको आप अभी काट दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट जब आपसे पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश याद रखना है, राजस्थान में कंफ्यूज नहीं होना है। फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट की बात आएगी तो आंध्र प्रदेश आपको नाम याद रखना है। Leader who played a historic role in negotiating with the rulers of princely states, तो मैंने भी आपको बताया कि कुछ ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे जो शामिल नहीं हो रहे थे इंडिया में, तो भाई सरदार वल्लभ भाई पटेल वो थे जिन्होंने अपनी तरीके से शामिल किया चीज़ों को। ताजमहल कहाँ पर आपको देखने को मिलता है? तो ताजमहल आपको आगरा में देखने को मिलता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर बनेगा। पिट्स इंडिया एक्ट ये कब आया था? तो आपने देखा 1784 में आया था। और यहाँ पे हम बात करें रेगुलेटिंग एक्ट कब आया था, तो 1773 में आया था। Two independent states of India and Pakistan were created by, तो जो आपका इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था तो इंडिया और पाकिस्तान यहाँ पे क्रिएट किए गए थे, बनाए गए थे किस एक्ट से? Indian Independence Act. Option B is the right answer. Next question है, recently RuPay card launched in which city by PM, तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर नेपाल होगा। और यहाँ पे डीमोनेटाइजेशन आपका 8 नवंबर और 2016 में हुआ था। आईपीसी 125 आपकी बोलती है कि who to tries to produce an war like situation to the friend country of India with Asia, तो दो यहाँ पे कंट्रीज़ के बीच में वॉर लाइक सिचुएशन अगर आप पैदा करते हो तो आईपीसी 125 के तहत आपको कुछ पनिशमेंट दी जाएगी। बैटन ऑफ ऑनर का ये जो अभी अवार्ड दिया गया था किसे दिया गया था? तो किरण बेदी को दिया गया था। एनॉर्मस का मतलब बहुत बड़ा या वेरी ग्रेट होता है, और एक्सेप्टिंग डिफरेंट ओपिनियंस और काइंड ऑफ बिहेवियर, ऐसे पर्सन को हम क्या बोलते हैं? लिबरल बोलते हैं। और यहाँ पे मीनाक्षी मंदिर आपको मदुरई तमिलनाडु में देखने को मिलता है। और आर्टिकल 14 से 18 किससे रिलेटेड है? तो राइट टू इक्वालिटी से रिलेटेड है, ठीक है। ये सब कुछ क्वेश्चंस हैं जो हम पहले कर चुके हैं जिनका हम रिवीजन कर रहे हैं। Earth revolves around the sun in how many days? तो 365 दिन 5 घंटे उनचास मिनट 16 सेकेंड, 365 days 5 hours fifty fifty nine minutes and 16 seconds लगते हैं।
आरटीआई और एमआरआई का full form right to information और मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग होता है। ये क्वेश्चन हम पहले देख चुके हैं, इसलिए मैंने बोला आपको कि रिवीजन चल रहा है यहाँ पे थोड़ा सा, और पहले हमने यहाँ पे कुछ जो पॉलिटी की चीज़ें थी वो हमने देखा, है ना। Ninety second amendment which language has been added, तो बोडो, मैथिली, संथाली, डोगरी ऐड की गई। आईपीसी 125 अभी हमने देखा वॉर लाइक सिचुएशन से रिलेटेड था। आईपीसी 78 रिलेटेड है T related to the decision of the court, जो कोर्ट डिसीजन लेती है उसके रिगार्डिंग यहाँ पे आईपीसी 78 में आपको देखने को चीज़ें मिलती हैं। इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 ये जो है आपका माउंट बेटन प्लान से रिलेटेड है। और यहीं पे आपका जो हमारा आज का सेशन है वो हम ख़त्म करते हैं। कुछ हमने इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे जो कि सिविक्स या इंडियन पॉलिटी या पॉलिटिक्स से आपके सामने पूछे जा सकते हैं, और याद रखिएगा, और इन क्वेश्चंस को याद रखने का एक मात्र तरीका है कि आप इनको रिवाइज़ करें। बाकी Courses आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हो और Ebook आप ले सकते हो, अलग-अलग दोनों दोनों चीज़ें हैं, जो जो मन चाहे वो आप ले सकते हो अगर आपके Entrance Exam में वो सब्जेक्ट्स आ रहे हैं तो। बाकी यहाँ पे आप Whatsapp नंबर आपको हमने शो कर रखा है, डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then मैंने बोला आपको कि क्लासेस सारी की सारी एक लाइन से करते रहिए अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो, otherwise you are free to do whatever you want. जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए।